नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मयंग शेखर सेलेक्टेड कैंडिडेट इन फूट कॉर्परेशन ओफ इंडिया बैच 2020 और आप सभी दोस्तों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने ही चैनल सेलेक्शन मेंटर पे जहाँ पे हम पड़े आप सभी के साथ व कोई भी इंफोर्मेशन को भी अफ्टेट से हूँ आपको मिलते रहेंगे आप चाहो तो आप हमारे मेंटर अंकुर शर्मार सर के साथ कॉंटेक्टर सकते हो या फिर आप हमारे मेंटर विराट दुबेश सर के साथ भी कॉंटेक्टर सकते हो और आपके मन में जो भी क्वैर ही है, examinations से related, आप उनसे पूछ सकते हो, आप उनके साथ discuss कर सकते हो, तो आइए बढ़ते हैं हमारे पहले word की तरफ, that is skeptical, इसका हिंदी मा अर्थ होता है संदेवादी, आप इसके synonyms को भी लिख सकते हो, and these are first, doubtful, another one is cynical, third one is doubting, fourth one is dubious, fifth one is hesitant, and the last one is questioning, आप इसके antonyms को भी लिख सकते हो, and these are first, certain, second one is convinced, third one is believing, and the last one is sure, आप इसके एक example को भी लिख सकते हो, जैसा कि मैंने यहां खुद लिखा है, while many actors in Bollywood are eager to get back on the set, some are still skeptical about the situation, इसका अंदी मर्थवा कि जब Bollywood में कई कलाकार set पर वापस आने के लिए उद्सुक है, वहीं कुछ अभी भी स्थीती को लेकर संदेवादी है, यानि जो coronavirus की स्थीती जो हमारे भारत में बनी वी है, उसको लेकर कुछ factors अभी भी संदे में हैं, कि वो set पर वापस आएं या ना आएं, I hope दोस्तों यह पहला वड़ा को clear हो गया होगा, आई बढ़ते हैं हमारे second word के तरफ, that is sinusior, sinusior का हिंदी मर्थ होता है अकर्शन बिंदू, यानि वो point जहां पर हरकोई attract होते हैं, आप इसके synonyms को भी लिख सकते हो, and these are first highlight, second one is attraction, and the last one is center of interest, आएं दोस्तों हम इसका एक example लिखते हैं, जैसा कि मैंने यहां पर लिखा है, सौरप गांगुली, यह हमारे सौरप गांगुली है, सौरप गांगुली has become the sinusior of cricket fans after an IPL this year, इसका हिंदी में अर्थ हुआ, कि सौरप गांगुली is worse, IPL पर अपनी टिपनी के बाद, क्रिकेट प्रशंशकों के लिए अकर्शन बिंदू बन गए हैं, I hope दोस्तों यह वड़ा को clear हो गया होगा, आए बढ़ते हैं हमारे तिसरे वड़ के तरव, that is stern, S-T-E-R-N, S-T-E-R-N, stern, इसका हिंदी मर्थ होता है करा, आप इसके synonyms को भी लिख सकते हो, and these are first harsh, second one is strict, third one is tough, fourth one is hard, fifth one is fierce, and the last one is severe, आप इसके antonyms को भी लिख सकते हो, and these are first lenient, second one is light, and the last one is flexible, आए दोस्तों हम इसका एक example दिखते हैं, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है, महाराष्टरा चीफ मिनिस्टर, यह हमारे महाराष्टरा के चीफ मिनिस्टर है, gave a strong warning to lockdown violators, इसका हिंदी में अर्थवा, कि महाराष्टरा के मोख्य मंद्री में, lockdown के उलंगन करने वालों को, करी चुनोती या करी चेतावनी दिए, करी चेतावनी दिए, चुनोती नहीं, करी चेतावनी दिए, ओके, आए अब दोस्तों यह वड़ा को clear हो गया होगा, आए बढ़ते हैं हमारे चौथे वड़ की तरफ, that is expletive, expletive का हिंदी मर्थ होता है दूरवचन, या आप उसको अप शब्द भी कह सकते हो, अप शब्द भी आप उसको कह सकते हो, आप इसके synonyms को भी लिख सकते हो, and these are first bad language, second one is curse, third one is profanity, and the last one is obscenity, आप इसके antonyms को भी लिख सकते हो, and these are first pleasantry, and the last one is civility, आए दोस्तों हम इसका एक example देखते हैं, जैसा कि यहां लिखा गया है, विराट कोहली, यह हमारे विराट कोहली है, भारतिय क्रिकेटिंग के यह captain है, विराट कोहली allegedly used an expletive towards the crowd in second test match against New Zealand, इसका हिंदी मार्थ हुआ, कि विराट कोहली ने New Zealand के खिलाब, दूसरे test match में भीर के लिए कथित तौर पर अब शब्द का इस्तमाल किया, आहे होग दूस्तों यह वड़ाट को clear हो गया होगा, आहे बढ़ता है मारे last word की तरब, that is abode, अ-b-o-d-e, abode, इसका हिंदी मार्थ होता है निवास, अस्थान, आप इसके synonyms को भी लिख सकते हो, and these are first dwelling, second one is habitat, third one is home, fourth one is residence, and the last one is house, आप इसके antonyms को भी लिख सकते हो, and these are first annex, and the last one is office, आप इसके example को भी लिख सकते हो, जैसे कि मैंने यह लिखा है, US President Donald Trump, visited the abode of Mahatma Gandhi in Ahmedabad, इसका साब जाहिर से मतलव हुआ हिंदी में, कि अमेडिकी राष्टपती Donald Trump, Ahmedabad में Mahatma Gandhi के निवा सस्थान पर गए, I hope दुस्ता को पांचो words clear हो गए होंगे, so thank you so much for watching this video, please like, say like कीजिए, share कीजिए, और आपका मन जो भी हो, वह आप comment कीजिए, thank you so much for staying with us,